Hello everyone, good evening. आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel VLDA campus पर। और बच्चों, आज की जो ये क्लास रहेगी आप लोगों के लिए, जो 55 डेज़ का हम मास्टर क्लास लेके चल रहे हैं सिलेक्शन सीरीज, उसका प्रैक्टिस सेट नंबर छः रहेगा। और ये practice set Haryana police constable के लिए, HSSC के सभी एग्ज़ाम्स के लिए, सीईटी के एग्ज़ाम के लिए, इसके साथ साथ VLDD के Entrance Exam के लिए और एसएससी के एग्ज़ाम्स के लिए क्या रहेगा, स्पेशल रहेगा। तो बच्चों, आज की क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कर देना। इसके साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना, ताकि आप लोगों को हमारी हर एक वीडियो क्लास के बारे में नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो आइए बच्चों, आज का पहला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, Which one of the following is an example of natural acid base indicator? निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक अम्ल क्षार संकेतक का एक उदाहरण है? मिथाइल ऑरेंज, फिनोफ्थलीन, टर्मरिक या ऑल ऑफ the above. बिल्कुल आसान क्वेश्चन है बच्चों, फटाफट से लाइव चैट में आंसर दे दीजिए भाई। शाबाश, फटाफट से दे दो भाई, शाबाश, वेरी गुड भाई, वेरी गुड, वेल डन बच्चों। तो इसका जो राइट आंसर मेरे साथियों होगा, एक बार आप लाइव चैट में दे दो भाई, तो मुझे बड़ी खुशी होगी मेरे साथियों। तो इसका राइट आंसर रहेगा option C turmeric, option C turmeric यानी हल्दी, ऑप्शन सी टर्मेरिक यानी हल्दी। उसके बाद है बच्चों आज का next question, question number second, which of the following is a female sex hormone? निम्नलिखित में से कौन सा मादा सेक्स हार्मोन है? एंड्रोजन, एस्ट्रोजन, ऑक्सीटोसिन या इंसुलिन। तो फटाफट से एक बार लाइव चैट में आंसर दे दो बच्चों सेकंड क्वेश्चन का, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है भाई। शाबाश मेरे साथियों, बस इसी तरह से साथ देते जाइए भाई, और आप लोगों के लिए ऐसे ही बेहतरीन क्वेश्चंस की सीरीज है चलती रहेगी, और उम्मीद है बच्चों आपके ये क्वेश्चंस एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल होंगे। तो बच्चों एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे ही आएंगे, बस क्वेश्चन थोड़ा घुमा फिरा के पूछा जा सकता है, हो सकता है कि सेम स्टेटमेंट ना हो, थोड़ी सी घुमा फिरा के आप लोगों से पूछ ली गई हो। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन बी एस्ट्रोजन। क्या रहेगा? एस्ट्रोजन, ठीक है। उसके बाद आइए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number three, golden rice is a rich source of. Golden चावल का एक समृद्ध स्रोत है, यानी गोल्डन चावल में कौन सी विटामिन सबसे ज़्यादा पाई जाती हैं? Vitamin A, vitamin B, vitamin C और विटामिन के। तो फटाफट से लाइव चैट में आंसर दे दीजिए बच्चों। बिल्कुल आसान आसान से क्वेश्चंस आप लोगों के लिए इस सीरीज में लेके आया हूं, और बेहद ही इंटरेस्टिंग से क्वेश्चंस हैं आप लोगों के लिए, सिंपल लैंग्वेज में क्वेश्चन है, बट याद रखना एग्जाम में थोड़ा सा घुमा फिरा के आएंगे।
तो बच्चों इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option A vitamin. Option A vitamin. क्या रहेगा? ऑप्शन ए विटामिन। ठीक है, विटामिन कौन सा भाई? ए, विटामिन ए। उसके बाद आइए भी नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर पे, which one of the following metal is called the metal of future? कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु को भविष्य की धातु कहा जाता है? तो फटाफट से लाइव चैट में आंसर दे दो भाई। कॉपर, आयरन, एल्यूमिनियम और टाइटेनियम। कॉपर, आयरन, एल्यूमिनियम और टाइटेनियम। फटाफट से लाइव चैट में आंसर दे दो बच्चों, बिल्कुल इजी इजी से क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, टपका दो आंसर इनके भाई। वेरी गुड भाई, वेल डन। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर रहेगा आपका वो रहेगा ऑप्शन डी टाइटेनियम। टाइटेनियम को क्या है? भविष्य की धातु कहा जाता है। उसके बाद आइए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव पे, which is the hardest in the following? निम्नलिखित में सबसे कठोर कौन सा है? डायमंड, ग्लास, क्वार्ट्ज या आयरन? फटाफट से लाइव चैट में आंसर दे दो बच्चों, बिल्कुल इजी इजी से क्वेश्चन है भाई। जी बच्चों फटाफट से लाइव लाइव चैट में आंसर दे दो बच्चों, और वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर देना भाई। और इसके साथ साथ एक इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए कि जो VLDD के एप्लीकेशन फॉर्म भाई निकल चुके हैं, आज 10 दिन हो चुके हैं एप्लीकेशन फॉर्म भरे जा रहे हैं, तो आप लोग भाई फटाफट से जिन बच्चों ने एप्लीकेशन फॉर्म नहीं भरे हैं भर देना, ठीक है। इसके साथ साथ काफ़ी सारे बच्चे कमेंट करते हैं कि सर डॉक्यूमेंट्स न्यू चाहिए क्या, तो बच्चों एक डॉक्यूमेंट नए की डिमांड की गई है, वो इनकम सर्टिफिकेट है, एक चार दो हज़ार इक्कीस के बाद का होना चाहिए, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो रहेगा ऑप्शन ए डायमंड। क्या रहेगा? Option A diamond. उसके बाद आइए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे, what is the normal blood pressure of human? What is the normal blood pressure of human? मानव का सामान्य रक्तचाप क्या है? फटाफट से लाइव चैट में आंसर दे दो बच्चों, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है भाई। शाबाश बच्चों, वेल डन भाई, वेल डन, वेरी गुड। बस ऐसे ही जवाब देते जाओ भाई, और इस सीरीज को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना भाई, ताकि वो भी इस सीरीज का फायदा उठा सके और अपने परिवार VLDA CAMPUS के साथ जुड़ सके। हम हर एक बच्चे के उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं कि आप सभी को अपने अपने मिशन में कामयाबी मिले। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए 120 बाई 80 एम एम एच जी। ये एच जी पीछे क्यों लगता है? ये दिखाता है मरकरी को। किसको दिखाता है बच्चों? मरकरी को, ठीक है। उसके बाद आइए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है? When water is heated from zero degree to ten degree Celsius its volume will be, कि जब पानी को 10 डिग्री से 10 डिग्री, सॉरी 0 डिग्री से 10 डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है तो इसका आयतन होगा, बढ़ता है, घटता है या नहीं बदलता, या पहले बढ़ने से घटता है? पहले बढ़ने से घटता है, फर्स्ट डिक्रीज पहले घटेगा, देन इंक्रीज, फिर क्या है, बढ़ेगा। तो बच्चों फटाफट से लाइव चैट में आंसर दे दो भाई, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है भाई। शाबाश, वेरी गुड भाई, वेल डन बच्चों। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर होगा वो रहेगा आपका ऑप्शन डी, पहले घटेगा और फिर क्या है बच्चों, बढ़ेगा। पहले घटेगा और फिर क्या होगा, बढ़ेगा। ठीक है, उसके बाद आइए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट पे, the study of bones are under which branch of science. हड्डियों का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत आता है? ऑस्टियोलॉजी, ओरोलॉजी, सीरोलॉजी, जियोलॉजी। हिंदी में कहेंगे अस्थि विज्ञान, ओरोलॉजी, सीरोलॉजी या भूविज्ञान। वेरी गुड बच्चों, फटाफट से लाइव चैट में आंसर टपका दो भाई, बड़े आसान आसान से क्वेश्चन है आप लोगों के लिए। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो रहेगा आपका ऑप्शन ए, ऑस्टियोलॉजी, अस्थि विज्ञान। क्या रहेगा? ऑस्टियोलॉजी, अस्थि विज्ञान, यानी हड्डियों को हिंदी में क्या कहते हैं? अस्थियां। ठीक है, तो हिंदी वाले से नाम भी पढ़ लिया करो, उनसे आसानी से क्वेश्चन हो जाएगा भाई। तो इसको क्या कहते हैं? अस्थि विज्ञान। उसके बाद आइए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन पे, what is the full form of sonar. Sonar की फुल फॉर्म क्या होती है बच्चों? Solar navigation and ranging, ship navigation and ranging, sound navigation and ranging and sound navigation and reflection. तो फटाफट से बच्चों लाइव चैट में आंसर दे दो भाई। तो बच्चों इसका राइट आंसर एक बार फटाफट से लाइव चैट में दे दो भाई, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, टपका डालो इस क्वेश्चन को भाई। शाबाश, वेरी गुड भाई। तो इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों option C, sound navigation and ranging. उसके बाद आइए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन पे, a liquid consisting of five to thirty percent acetic acid is known as, कि जिस लिक्विड में, जिस द्रव में, जिस तरल में पाँच से तीस परसेंट एसिटिक एसिड होता है उसको हम क्या कहते हैं? लाइम, बोरिक एसिड, डेटॉल या विनेगर। तो फटाफट से लाइव चैट में आंसर दे दो बच्चों, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है भाई।
शाबाश, वेरी गुड। तो इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों ऑप्शन डी विनेगर, यानी सिरका बोलते हैं उसको। उस सॉल्यूशन को क्या कहते हैं? सिरका, जिसमें 5 से 30% तक एसिटिक एसिड हो उसको क्या कहते हैं? सिरका। उसके बाद आइए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number 11, NACO is an organisation dealing with. नाको एक संगठन है भाई जो निम्नलिखित में से संबंधित है। ये संगठन किससे संबंधित है बच्चों? फटाफट से लाइव चैट में आंसर दे दो भाई। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है बच्चों, और फटाफट से इसका आंसर दे दो भाई। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, फटाफट से आंसर दो। शाबाश भाई। तो इसका राइट आंसर रहेगा option C AIDS, option C AIDS. और बच्चों एड्स किससे होता है? एक वायरस से। कौन से वायरस से? एचआईवी से। तो आइए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number 12, which of the following gases is used for extinguisher fire, या निम्नलिखित में से कौन सी गैस आग बुझाने वाले यंत्रों में प्रयोग की जाती है? फटाफट से आंसर दे दो बच्चों, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है भाई। शाबाश, वेरी गुड भाई, वेल डन बच्चों। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा कार्बन डाइऑक्साइड, यानी CO2। ठीक है, किसका यूज किया जाता है? CO2 का। उसके बाद आइए बच्चों क्वेश्चन नंबर 13 के अंदर, mycology is the branch of botany in which we study. Mycology है वो वनस्पति विज्ञान की शाखा है जिसमें हम अध्ययन करते हैं। किसका अध्ययन करते हैं बच्चों? फंगी का, एल्गी का, बैक्टीरिया का या वायरस का। तो एक बार फटाफट से लाइव चैट में आंसर दे दो मेरे साथियों, आसान सा क्वेश्चन है बिल्कुल भाई, फटाफट से टपका दो। शाबाश, वेरी गुड भाई। और बच्चों जो क्वेश्चन गलत हो जाते हैं उनको नोट डाउन कर लिया करो या इस प्रैक्टिस सेट को दो बार लगा लिया करो भाई, ताकि सारे के सारे जो क्वेश्चन है आपके माइंड में सेट हो जाए और आप लोगों की रिवीजन हो जाए और आप लोगों की प्रिपरेशन बेहतर से बेहतरीन हो जाए। शाबाश भाई, वेरी गुड बच्चों, फटाफट से लाइव चैट में आंसर दे दो भाई। माइकोलॉजी, माइकोलॉजी किसका अध्ययन है? फंगी का, कवक का। कवकों का जो अध्ययन करते हैं वो आता है बच्चों माइकोलॉजी के अंदर। किसके अंदर आता है? माइकोलॉजी के अंदर। ठीक है, उसके बाद आइए next question, question number 14, which of the following blood group has no antigen. निम्न में से किस रक्त समूह में कोई एंटीजन नहीं होता? ए में, बी में या ए बी में या ओ में? तो फटाफट से लाइव चैट में आंसर दे दो भाई। और जिन बच्चों ने हमारी थ्योरेटिकल क्लास देखी है वो बच्चा इसका आंसर भाग के दे देगा। दे दो भाई फटाफट से। शाबाश, वेरी गुड बच्चों, वेल डन।
और बच्चों याद रखना भाई, ये जो क्वेश्चंस हैं ऐसे ऐसे क्वेश्चंस ही एग्जाम में आते हैं, और जिन बच्चों ने थ्योरेटिकल क्लास अच्छे से देखी है उनको इस तरह के क्वेश्चंस में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, चाहे कितना ही घुमा फिरा के दे दे। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो रहेगा ऑप्शन डी ओ। ठीक है, इसको ओ ब्लड ग्रुप बोलते हो आप लोग, बट वास्तव में इसमें कोई एंटीजन नहीं होता, इसके कारण इस ब्लड ग्रुप का नाम होता है जीरो ब्लड ग्रुप। क्या होता है? जीरो ब्लड ग्रुप। ठीक है, उसके बाद आइए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number 15, anthophobia is fear of the following. Anthophobia निम्नलिखित का डर है भाई, बॉस का, फायर का, फ्लावर्स का या डॉग्स का। फटाफट से लाइव चैट में आंसर दे दो। शाबाश, वेरी गुड भाई, वेल डन बच्चों, वेल डन। फटाफट से आंसर टपका दो भाई, आसान सा क्वेश्चन है भाई, दे दो आंसर, बस ऐसे ही आंसर देते जाओ मेरे साथियों। ठीक है, फटाफट से आंसर दे दो, शाबाश, वेरी गुड भाई। तो इसका राइट आंसर रहेगा मेरे साथियों ऑप्शन सी फ्लावर्स। फूलों का जो डर होता है उसको कहते हैं एंथोफोबिया। उसके बाद आइए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 पे, to the person with the colour blindness red colour will appear. वर्णांधता वाले व्यक्ति को लाल रंग दिखाई देगा। कि जिस बंदे को वर्णांधता है यानी रंग पहचानने में दिक्कत है उसको लाल रंग कैसा दिखाई देगा? येलो, ग्रीन, ब्लू या पर्पल। फटाफट से लाइव चैट में आंसर दे दो बच्चों, तुक्का नहीं मारना। और जिन्होंने प्रीवियस प्रैक्टिस सेट ज्वाइन किए हैं उनमें भी ये क्वेश्चंस था, तो वो इसका राइट आंसर दे सकते हैं। तो इसका राइट आंसर मैंने वैसे हमारी जो क्लास बताई, क्लास जो अटेंड की थी ह्यूमन आई चैप्टर वाली, उसमें भी मैंने आपको बताया था। तो इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों ऑप्शन बी ग्रीन। क्या रहेगा? Option B green. उसके बाद आइए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number 17, inactive chemical to remove mosquito. मच्छरों को हटाने के लिए सक्रिय रसायन कौन सा है? सक्रिय रसायन कौन सा है? फटाफट से लाइव चैट में आंसर दे दो बच्चों। एलेथ्रिन्स, एट्रोपाइन या टू आइसोप्रोपो जाइफाइमल या बेंजीन हेक्साक्लोरोफिन। तो फटाफट से लाइव चैट में आंसर दे दो बच्चों। शाबाश, वेरी गुड भाई, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, दे दो जवाब भाई।
शाबाश बच्चों, वेरी गुड भाई, वेल डन बच्चों, वेल डन। तो इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों ऑप्शन ए एलेथ्रीन्स। क्या रहेगा? ऑप्शन ए एलेथ्रीन्स। उसके बाद आइए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 पे, which of the following scientist discovered polio vaccine? कि निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने पोलियो वैक्सीन की खोज की थी? बड़ा अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, फटाफट से लाइव चैट में आंसर दे दो भाई, शाबाश, वेरी गुड, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है ये, ठीक है, ये एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा मेरे साथियों वो रहेगा ऑप्शन डी जॉन साक। किसने? जॉन साक ने। उसके बाद आइए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number 19, where is the pineal gland is situated? Pineal ग्रंथि कहाँ स्थित है? लीवर में, ब्रेन में, किडनी में या यूट्रस में? तो फटाफट से लाइव चैट में आंसर दे दो बच्चों, शाबाश, वेरी गुड भाई, वेल डन मेरे साथियों, इसी तरह से जवाब देते जाइए भाई। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा मेरे साथियों वो रहेगा ऑप्शन बी ब्रेन में। कहाँ होती है? ब्रेन में। उसके बाद आइए जी नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 पे, in an earthen pitcher the water remains cold due to the present process of. इसने कहा सुराही, मिट्टी की जो सुराही बनी होती है उसमें पानी है वो ठंडा रहता है, वो किस प्रक्रिया के कारण रहता है? सब्लिमेशन के कारण, कंडेंसेशन के कारण, इवेपोरेशन के कारण या नन ऑफ द एबो। फटाफट से लाइव चैट में आंसर दे दो बच्चों, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है आप लोगों के लिए। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर एक बार लाइव चैट में टपका दो भाई, और सभी बच्चे वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करो यार, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें इतनी एनर्जी मिलती है कि उससे हम बेहतर से बेहतरीन क्लास आप लोगों को प्रोवाइड कर सकते हैं। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन सी। क्या रहेगा? Option C evaporation. उसके बाद आइए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन 21 पे, an astronaut sees the colour of the sky as, कि एक अंतरिक्ष यात्री है बच्चों, उसका, उसको आकाश का रंग कैसा दिखाई देता है? फटाफट से एक बार लाइव चैट में आंसर दे दो बच्चों, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है भी आप लोगों के लिए, दे दो आंसर फटाफट से, शाबाश, वेरी गुड बच्चों, वेल डन, दे दो आंसर भाई जी बच्चों, वेरी गुड, वेल डन भाई, वेल डन, शाबाश। तो इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों ऑप्शन डी ब्लैक। क्या दिखाई देता है? ब्लैक। अंतरिक्ष यात्री को कैसा कलर दिखाई देता है? ब्लैक, ठीक है। उसके बाद आइए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number 22, brass get gets fade colour in air due to the presence of. पीतल हवा में फीका रंग की उपस्थिति के कारण हो जाता है। पीतल का हवा में फीका रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है बच्चों? फटाफट से लाइव चैट में आंसर दे दो, शाबाश, वेरी गुड बच्चों, शाबाश भाई। तो इसका राइट आंसर रहेगा मेरे साथियों ऑप्शन बी हाइड्रोजन सल्फाइड। क्या रहेगा? Hydrogen sulphide. उसके बाद आइए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन 23 पे, which of the following acid do not contain oxygen. निम्नलिखित में से किस एसिड में ऑक्सीजन नहीं होती? Nitric acid, sulphuric acid, hydrochloric acid या नन ऑफ these. तो दे दो भाई फटाफट से आंसर, शाबाश, वेरी गुड बच्चों, वेरी गुड, वेल डन भाई। तो बच्चों इसका राइट आंसर जो होगा एक बार लाइव चैट में दे दो। और वीडियो क्लास अच्छी लग रही है सभी साथी लाइक करके शेयर जरूर कर देना भाई, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करना और वहां ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट कर लेना ताकि आप लोगों को हमारी हर एक वीडियो क्लास का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो बच्चों ऑक्सीजन किस में नहीं आती ये पता चलेगा फॉर्मूले से। नाइट्रिक एसिड का फॉर्मूला होता है एच एन ओ थ्री, ठीक है। सल्फ्यूरिक एसिड का होता है H two S O four, hydrochloric acid का होता है एच सी एल। तो किसमें नहीं आ रही? एच सी एल में। तो ऑप्शन सी क्या रहेगा? बिल्कुल सही। उसके बाद आइए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 पे, व्हाट इज हाइड्रोपोनिक्स. हाइड्रोपोनिक्स क्या है बच्चों? Plant without soil enrichment, grafting plant and studying of vegetables, soil conversion conservation. तो फटाफट से लाइव चैट में आंसर दे दो बच्चों, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है भाई आप लोगों के लिए, दे दो आंसर भाई, शाबाश। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए, मिट्टी के संवर्धन के बिना पौधे, ठीक है। उसके बाद आइए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number 25, which of the following is used to remove rust stains on cloth. कपड़ों पर जंग के धब्बे हटाने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? केरोसिन, मिट्टी का तेल, लाइम यानी नींबू, लेमन, ठीक है, और ऑक्सैलिक एसिड सॉल्यूशन और नन ऑफ the above, उपरोक्त में से कोई नहीं। फटाफट से लाइव चैट में आंसर दे दो बच्चों, शाबाश, वेरी गुड भाई, शाबाश भाई, फटाफट से लाइव चैट में आंसर दे दो, वेरी गुड बच्चों। हाँ जी, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा मेरे साथियों वो रहेगा ऑप्शन सी ऑक्सैलिक एसिड। क्या रहेगा? Oxalic acid. तो बच्चों ये थी आज की हमारी क्लास भाई, और 70 क्वेश्चन की क्लास नहीं हो पाई यार किसी कारण, तो वो क्लास हम आपको कल करवा देंगे। तो बच्चों वो कल या परसों या एक दो दिन में जैसे ही टाइम लगेगा वो 70 क्वेश्चंस की क्लास आपकी जरूर होगी, डोंट वरी, टेंशन नहीं लेनी, ठीक है। आज की क्लास को अच्छे से अटेंड करना, वीडियो को लाइक करके शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करना, और जिन बच्चों को भाई स्टडी मटेरियल चाहिए वो टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। इसके साथ साथ है भाई इसके साथ साथ जो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करेंगे वो एडमिन को मैसेज कर देना ताकि आप लोगों को हमारी क्लास का बेनिफिट मिल सके। और बच्चों, आपने वीडियो को लास्ट तक देखा है भी, उसके लिए आप लोगों का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।